हलो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम जानते हैं कि CISF क्या है इसके क्या कारिये हैं और आप इसे कैसे जाइन कर सकते हैं CISF का पूरा नाम Central Industrial Security Force यानी कींद्रिय उद्योगिक सुरक्षा बल है CISF का मुख्य कारिये बड़े उद्योगों को चैसे Steel Company आदी को सुरक्षा प्रदान करना है दोस्तों देश के VIP के Security का काम भी CISF ही करता है देश के Heritage Monuments चैसे ताज महल, इंडिया गेट और रेड फोर्ट और भी ऐसी देश की ऐसी ही जगहों पर CISF ही Security देता है और इसके साथ ही बता दें कि हमारे देश के जो Airports है, Sea Ports है, Nuclear Plants है और भी बहुत सी ऐसी जगहें हैं जो CISF के ही अंडर में आती है दिल्ली Metro भी CISF के अंडर में ही आता है आईए अब बात करते हैं कि आप CISF जॉइन कैसे कर सकते हैं CISF ने हाल ही में 2019 Head Constable Post के लिए Notification जारी किया है CISF को जॉइन करने के लिए जो Interested Candidates हैं वो 21st of January 2019 से 22nd of February तक अपना Online Form फिल कर सकते हैं इसके लिए 100 रुपी पर Head Feast रखी गई है आईए देखते हैं कि इसको जॉइन करने के लिए आप में क्या-क्या Eligibilities होनी चाहिए सबसे पहले तो आप Indian Solution होने चाहिए आपकी Age Limit Minimum 18 Years और Maximum 25 Years रखी गई है आपने 12th Pass की होनी चाहिए और अगर Physical Standard की बात करें तो CISF ने Male Candidates की Height 165 cm रेक्वाइर की है और Chest Unexpanded 77 cm और Expanded 82 cm रेक्वाइर की है और Females के लिए Height 155 cm रखी गई है CISF ने अपनी 429 पोस्ट में से Female Candidates के लिए 10% vacancies दी है अगर देखें तो Female Candidates के लिए ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चिनिटी है CISF अपने Candidates का सेलेक्शन चार स्टेजस में करता है जिसमें First Physical Standard टेस्ट और Documents होते हैं अगर आप इसे clear कर लेते हैं तब ही आप written exam के लिए apply कर सकते हैं ये Hindi और English दोनों में होता है इसके बाद आपका होता है type writing test इसमें आपको 35 words per minute English में and 30 words per minute Hindi में type करने होते हैं अगर आप इस सब को clear कर देते हैं तो फिर आपका medical test होगा और इन सब के बाद merit list बनेगी cut off के according आपका final selection हो जाएगा CISF ने head constable post के लिए जो salary रखी है वो है 25,000 रुपीज से 81,100 रुपीज पर month ये थी कुछ CISF के बारे में कुछ जरूरी जानकारी दर्निवाद, जैहिन